यह कैसा माहौल माही, बस हर तरफ खौफ है, वाहवाही के लिए राजनीति में नोक झोंक है, दर्द के दौर में दर्द दिया कालाबाजारी ने, कितना कुछ बदल दिया एक महामारी ने। नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप देख रहे हैं Janta Junction. कविता किसने लिखा है मुझे नहीं पता, लेकिन जिसने भी लिखा है शानदार लिखा है। कालाबाजारी कोई नई बात तो है नहीं। जब कोरोना वायरस देश में अपना पांव पसार रहा था तब सैनिटाइजर, मास्क, इन सारी चीजों को लेकर कालाबाजारी की जा रही थी और अब एक बार फिर किसानों का urea उस रास्ते पर खड़ा है। खबर है कि बिहार में urea की कालाबाजारी नहीं रुक रही है। कालाबाजारी के बढ़ जाने से किसानों को ज्यादा रकम देकर urea खरीदना पड़ रहा है। इधर केंद्र सरकार ने नवंबर और दिसंबर से ही urea की आपूर्ति कम कर दी थी। अब कृषि विभाग की तरफ से केंद्र सरकार को चिट्ठी लिखी गई है। चिट्ठी में देसी urea के साथ साथ आयातित urea की कमी को लेकर कृषि विभाग की तरफ से चिंता जताई गई है। केंद्रीय मंत्रालय को पिछले साल नवंबर और दिसंबर में बिहार को मिले देसी और विदेशी urea के आवंटन का पूरा ब्यौरा देते हुए जल्द से जल्द पर्याप्त मात्रा में urea उपलब्ध कराने की मांग की गई है। कृषि विभाग ने अपनी चिट्ठी में ब्यौरा दिया है कि बिहार की तरफ से एक लाख सैंतालीस हजार एक सौ पचास मीट्रिक टन देसी urea की मांग नवंबर 2020 में की गई थी, जबकि केंद्र की तरफ से आपूर्ति सिर्फ एक लाख पैंतालीस हजार दो सौ उन्नीस मीट्रिक टन की हुई थी। दिसंबर महीने में देसी urea की मांग एक लाख उनसठ हजार दो सौ मीट्रिक टन की गई थी, लेकिन केंद्र की तरफ से आपूर्ति सिर्फ एक लाख तैंतालीस हजार दो सौ तैंतीस मीट्रिक टन ही हुई थी। बताया जा रहा है कि आयातित urea और देसी urea को मिलाकर बिहार की जरूरत के अनुसार केवल चौरासी फीसदी urea ही मिल पाया है। नवंबर महीने में नब्बे हजार चार सौ बीस मीट्रिक टन आयातित urea की मांग की गई थी, लेकिन केंद्र सरकार की तरफ से सिर्फ छियासी हजार छह सौ नब्बे मीट्रिक टन आवंटित किया गया। दिसंबर में एक लाख उनहत्तर हजार आठ सौ मीट्रिक टन की मांग थी, लेकिन आवंटन सिर्फ एक लाख तीन सौ सोलह मीट्रिक टन ही किया गया। अब कृषि विभाग इस बात को लेकर चिंतित है कि बिहार में urea की कालाबाजारी बढ़ेगी, लेकिन बढ़ेगी या बढ़ चुकी है इसे भी समझने की जरूरत है। बिहार के किसान पिछले साल से ही urea की कालाबाजारी से परेशान है। कई जगहों पर तो स्थिति इतनी खराब है कि सरकार द्वारा तय कीमत से दो गुना ज्यादा दाम देकर किसान खाद की खरीद कर रहे हैं। हिंदुस्तान ने कैमूर जिले की एक खबर छापी है, उसमें बताया गया है कि urea के प्रति बैग पर लगभग सौ रुपया से ज्यादा वसूला जा रहा है। उत्तर बिहार के किसानों की भी यही समस्या है। सरकार द्वारा कीमत दो सौ छाछठ रुपया प्रति बैग तय किया गया है, लेकिन डीलर उसे तीन सौ तीस से तीन सौ पचास रुपया प्रति बैग के हिसाब से बेच रहे हैं। आज से लगभग बारह तेरह दिन पहले की खबर है कि आधार कार्ड पर एक किसान को सिर्फ बीस किलो urea देना था, लेकिन इसमें गड़बड़ी कर एक किसान को सौ बोरा से अधिक urea दे दिया गया।
इसके बाद इस urea को बाजार और ग्रामीण क्षेत्रों में दूसरे किसानों को मनमानी दरों पर बेचा गया था। मामला पकड़ में आया तो जिन दुकानदारों ने फर्जीवाड़ा किया था उन दुकानदारों पर डीएम के निर्देश पर डीएओ ने कार्रवाई भी शुरू कर दी थी। इसके अलावा अगस्त 2020 में एक खबर आई थी कि नीतीश सरकार हर जिले के 20 सबसे बड़े खाद खरीदारों की जांच कराएगी। उस समय कृषि विभाग ने सभी जिलों को एक पत्र जारी कर निर्देश दिया था कि सभी जिलों के जिलाध्यक्ष अपने अपने जिले के बीच ऐसे ग्राहकों की जांच करें जिन्होंने सबसे अधिक खाद खरीदी है। खाद से जुड़ा हुआ एक आंकड़ा यह है कि 2019-20 में राज्य में छप्पन प्रतिशत खाद बिना सही आधार कार्ड के ही बेची गई है। इसके साथ ही छियालीस फीसदी लेन देन भी काल्पनिक व्यक्ति के आधार कार्ड पर हुआ है। बताया जाता है कि बिहार में नेपाल के सट्टे सीमा पर नेपाली एजेंट सक्रिय हैं जो बिहार से इन खादों को अधिक दाम पर खरीद कर ले जाते हैं। कालाबाजारी का धंधा सीमावर्ती इलाकों में कई गांवों में चलने की बात सामने आई थी। इसके अलावा दिसंबर 2020 में एक खबर आई थी कि कालाबाजारी पर सरकार सख्त है और इसे रोकने के लिए टीम बनाई जाएगी। इस टीम का गठन सभी जिलों में किया जाएगा। टीम बनाने के पीछे की वजह थी कि शासन को यह खबर मिली थी कि सब्सिडी वाले urea को वह लोग भी खरीद रहे हैं जो खेती करते ही नहीं है। इस मामले पर कृषि विभाग ने सख्त रूप अपनाते हुए कहा था कि ऐसे लोगों पर एफआईआर कराई जाएगी। इसके पहले भी कई बार urea की कालाबाजारी को लेकर खबर आती रही है, लेकिन हर बार जांच के नाम पर टीम गठित होती है, लेकिन फिर कुछ कठोर कार्रवाई नहीं हो पाती है। खैर, देखना होगा कि इस बार कालाबाजारी के खेल का किसानों को कब तक खामियाजा भुगतना पड़ता है। फिलहाल वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो शेयर कीजिए, Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक कीजिए, Youtube पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं फिर बहुत जल्द अगले वीडियो में। कैमरे के पीछे खड़ी है श्री श्रीवास्तव और मैं मोहित कुमार सिंह। धन्यवाद।